ब्यूटी पैजंट अक्सर बन जाते हैं गेटवेई टि बॉलवूड ऐसा हुआ है श्वारिया राय, सुश्मिता सैन और लारदता जैसी कई सारी आक्ट्रिस के साथ जिनके रिष्टे में आए नैशनल और इंटनाशनल ब्यूटी कांटेस्ट ने उन्हें बना दिया हिंदी फिल्म इंडस्ट्री की कामयाब अक्ट्रिस बाट इस बार की पैंटलून स्फेमिनामिस इंडिया इंटनाशनल अंकिता शौरी की कहानी है थोड़ी डिफरेंट पैंटलून स्फेमिनामिस इंडिया इंटनाशनल 2011 का क्राउन पहनने से पहले ही वो कर चुकी हैं इंडस्ट पर गई हूं यहां पर invite करते थे and because मैं ले पहले काम किया हुआ है काफी mentors के साथ industry के so I think it's just a level up but it is something which was already part बाकई पांचलून स्फेमिनामिस इंडिया इंटरनाशनल का खिताब आंकिता को अब एक level उपर ले जाने के लिए तयार है Bollywood has been my first love films are my first love मैं अपने हर interview में यह बात कहती हूं क्योंकि मैं दिल से I want to be there and यह तब से है जब से शाद मैं तीन साल की थी I knew कि मैं एक film star बनूंगी और खुद अंकिता भी Katrina जैसी actresses से inspiration ले रही है Bollywood में एक actress की तरह अपना career शुरू करने के लिए वो भी बनना चाहती है Katrina की तरह lucky girl Very few people are as lucky as Katrina and though I'm lucky but I'm also very very hard working वो भी बहुत hard working है वो अपनी मेहनत से यहां तक पहुंची है एक British citizen होने के बावजूत उन्होंने इंडिया में एक बहुत बड़ा मुकाम पाया है Katrina ने मैं एक Indian होते हुए इंडिया को प्राउट कराना चाहती हूँ Hollywood is okay अगर Hollywood से call आता है Otherwise I truly want to be part only of Bollywood I want to entertain people of India अंकिता की दिली खौहिश है कि वो कर पाएं शाहरुखान और रनबीर कपूर के साथ एक film क्योंकि इन दोनों स्टार्स के साथ commercial तो वो पहले ही कर चुकी है अब दोनों के साथ एक film में भी वो करना चाहती है main single female lead role वैसे अंकिता पहुची थी as a guest एक store launch पर और वहां की ये सारी interesting बात है पर अंकिता की इन सुन्दर आखों में नजर आए सपनों को देख कर तो हम यही कहेंगे कि ये जरूर पूरे हो जाए रोशनी दूबे, जूम, मुंबाई